साल 2007 में आई सुपर डूपर हिट पार्टनर एक बार फिर से अगले साल यानि साल 2024 में बड़े परदे पर आपको देखने को मिलने वाली है इस फिल्म में आपको नए कलाकार नजर आएंगे जी हाँ इस फिल्म में सल्मान खान और गोविंदा तो होंगे ही क्योंकि उनके बिना फिल्म अधूरी सी नजर आएगी लेकिन बताया जा रहा है कि इस फिल्म में हमें कुछ नए कलाकार भी नजर आने वाले हैं कार्तिक आरियन, वरुण धवन कियारा आडवानी और एक्टर्स अनन्या पांडे वेल आपको बता दें कि इस फिल्म को एक बार फिर से डेविड धवन डायरेक्ट करने वाले हैं और कई सारी चीजों के साथ इस फिल्म में एक बार फिर से रोमैंस होगा और दमदार कॉमेड वेल आपको बता दें कि जो किर्दार पहले सल्मान खान ने निभाया था उस किर्दार को पार्टनर टू में एक्टर कार्तिक आरियन निभाते हुए नजर आने वाले हैं और वरुण धवन की लव लाइफ को सॉल्व करते हुए दिखाई देंगे वरुण धवन के यहाँ रोमेंटिक पार्टनर बनने वाली हैं एक्ट्रेस कियारा एडवानी तो वहीं कार्तिक आरियन के साथ आपको जोड़ी में नजर आने वाली हैं एक्ट्रेस अनन्या पांडे इस फिल्म में जहां पिछली बार आपको सल्मान, गोविंदा और कैटरीना कैफ नजर आये थे तो वहीं इस बार फिल्म में आपको कार्तिक आरियन, वरुन धवन, कियारा आडवानी और अनन्या पांडे नजर आ सकते हैं। बता दें कि ये फिल्म अमेरिकन फिल्म हिट से इंस्पायर्ड थी। खबरों के अनुसार इस फिल्म का अनाउंस्मेंट हमें जल्द ही देखने को मिल सकता है। फिल्हाल दोस्तों, आपका क्या कहना है? इस फिल्म में गोविंदा और सलमान ही होना चाहिए या फिर नई कास्ट होनी चाहिए? हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं।